हेलो फ्रेंण्स मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है आज हम सीखेंगे यह ड् ard इस पूरसे इस तरह से बनकया तह प्रेंड से चार मोंकर ड्षैयं है बैक सैट इस तरह से बनकाईगा आये सीखते हैं डिजाइन की फ़र्ष्ट रो शुरू करते हैं डिजाइन की फ़र्ष्ट रो ऐस्ता फंदा हमने इस बार उल्टा बना लेना है और तीन फंदा सीधा एक, दो, तीन तीन फंदों में डिजाइन बनना प्रेम से एक फंदा हम उल्टा बना लेंगे और तीन फंदा सीधा बना लेंगे एक, दो, तीन दागा अपने तरह, एक फंदा उल्टा दागा आगे की तरफ रखेंगे तीन फंदा सीधा एक, दो, तीन साइड में जो फंदा है इसको हमने उल्टा बना लेना है फर्स्ट रो यहां पर हमारी कम्प्टिट हो चुकी है डिजाइन की सेकंड रो रांग साइड उल्टा फंदा सीधा बना लेना है पीछे बैक सैर से और इन तीन फंदों को उल्टा बना लेंगे एक, दो, तीन दागा आगे की तरफ रखेंगे एक फंदा सीधा बना लेंगे दागा अपनी तरफ तीन फंदा उल्टा एक, दो, तीन दागा आगे की तरफ एक फंदा सीधा धागा अपनी तरब रखेंगे तीन फंदा लटा बना लेंगे एक दो तीन थागा आके की तरह mã second row हमारी complete हो चुकी है design की third row लटा फंदा उलटा बना gi Nee इन में पहले हमने इस तरह से ले लेना है फिर वापस उल्टे हाथ किस लाए में इस तरह से रख लेंगे आप क्या करना एक जाली बनाएंगे आगे की तरह और इन तीन फंदों का एक फंदा बना लेंगे इस तरह से तीन फंदों का एक फंदा बना लेंगे यहां पर उल्टा फंदा है तो इधर हमने इस तरह से अपनी तरफ की और जाली बनानी है और उल्टा फंदा को उल्टा बना लेंगे धागा आगे की तरफ रखेंगे पहले इन तीन फंदों में इस तरह से फंदा लेना है फिर उल्टे हाथ की स्लाई में रख लेना है इसको एक जाली बनाएंगे और तीन फंदों का एक फंदा बना लेंगे अब अपनी तरफ हमने जाली बनानी है यह उल्टा फंदा है तो अपनी तरफ जाली बनाएंगे और उल्टा फंदा उल्टा बना लेंगे धागा आके की तरफ पहले तीन फंदों में इन दोनों फंदों को इस तरह से लेना है फिर वापस उल्टे हाथ की स्लाई में इस तरह रख लेंगे फिर एक जाली बनाएंगे इस तरह से और तीन फंदों का एक बना लेंगे अपनी तरह एक जाली बनाएंगे उल्टा बना लेंगे यहाँ पर हमारी तीसी रो कम्प्लिट हो चुकी है पूरी रो हमने सीधी सीधी बनाके कम्प्टीट कर लेनी है चार उकर डीजैने फ्रेंड से आप किसी भी प्रोजेक्ट में इसको अपलाई कर सकते हैं पूरी रो हमने सीधी बना लेनी है पूरी रो यहाँ पर हमारी कम्प्लिट हो चुकी है इनी चार रो को हमने बार बार रिपीट करना है फर्स्ट वाला फंदा उल्टा बना लेना है फर्स्ट रो की तरह इसको बनाना है हमने तीन फंदे आप सीधा बना लेंगे एक दो तीन दागा अपनी तरह एक फंदा उल्टा दागा आगे की तरव रखेंगे तीन फंदा सीधा बना लेंगे फर्स्ट रो की तरह हमने इसको तयार करना है तीन फंदा सीधा बना लेना है एक फंदा उल्टा बना लेंगे तीन फंदा सीधा एक, दो, तीन उल्टा फंदा इसको उल्टा बना लेंगे दूसरे डिजाइन की फर्स्ट रो हमारी कम्प्लीट हो चुकी है डिजाइन की सेकंड रो रॉंग साइट उल्टा तीन उल्टा बना लेंगे और एक भंदा सीधा बना लेंगे तीन फंदा उल्टा एक भंदा सीधा दागा अपनी तरह तीन फंदा उल्टा एक दो तीन फंदा आगे की तरव रखेंगे एक भंदा सीधा बना लेंगे दागा अपनी तरव रखेंगे तीन फंदा उल्टा एक दो तीन साइट वाला फंदा इसको हमने सीधा बना लेना है सेकंड रो यहां पर हमारी कम्प्लिट हो चुकी है थर्ड रो उल्टा फंदा उल्टा बना लेंगे धागा आगे की तरव रखेंगे अब यह तीन फंदे इसमें हमने क्या करना है पहले हमने इन फंदों को तीन फंदों को दो फंदों को इस तरह से लेके फिर उल्टे हाथ की सिलाई में इस तरह से रख लेना है इसके बाद हमने एक जाली निकालनी है और इन तीन फंदों का एक फंदा बना लेना है फिर अपनी तरफ जाली बनाएंगे इस तरह से उल्टा फंदा उल्टा बना लेंगे धागा आगे की तरफ रखेंगे तीन फंदों में पहले दोनों फंदों को इस तरह से ले लेना है उसके बाद उल्टे हाथ की सलाय से इस तरह रखके एक जाली बनाएंगे पहले और इन त बनाने बनाने को कि बनाने पार आगे की तरफ रखेंगे पहले इन दोनों पंदो को रखेंगे पहले भ cosmetic हाथ के स्लय में एकषिर बनाने है फिर उसके बाद तीन फंदों का एक बंदा बना लेना है एक जाली अपनी तरह बनाएंगे और उल्टा फंदा उल्टा बना लेंगे थार्ट रो यहां पर हमारी कम्प्लीट हो चुकी है फोर्ट रो रॉंस साइड पूरी रो सीधी बनाके कम्प्लीट कर लेनी है पूर्ट रोपी यहां पर हमारी कम्प्लीट हो चुकी है इस तरह से बन के आएगा फ्रेंब्स से आप किसी भी प्रोजेक्ट में इसको अपलाई कर सकते हैं पूरा बन की इस तरह से देखेगा तेंक यू फिर मिलते एक नए वीडियो के साहँ